हेलो फ्रेंड्स, आप सभी की फरमाइश पूरी हो चुकी है। जिन जिन लोगों ने कमेंट किया तो मैडम बर्गर बनाना सिखाइए, तो आज उन लोगों के लिए रेसिपी बहुत ही मतलब पसंद आने वाली होगी क्योंकि उनकी फरमाइश पूरी होने वाली है। मुझे उस टाइम इतना उम्मीद नहीं था कि मैं इतना जल्दी सक्सेस हो जाऊंगी। मुझे इतना लोग प्यार करेंगे, सपोर्ट करेंगे, जो लोग नहीं करते वो भी करेंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है वीडियो बनाना, बट टाइम का अभाव की वजह से मैं नहीं डाल पा रही हूँ। बट आज मैं आप लोगों को टाइम निकाल के, मेरी एग्जाम चल रही है, फिर मैं आप लोगों को वीडियो डाल रही हूँ, तो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। I hope आप लोगों को वीडियो बहुत ही पसंद आएगा, आप लोगों को यूजफुल होगा, क्योंकि बहुत बनाना सरल है और आसान भी है। तो चलिए शुरू करते बनाना। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, पहले आपको टिक्की बनाना बहुत ज़रूरी है बर्गर के लिए। तो आप लोगों को टिक्की दो तरीके से बनाइए, या तो आप आलू उबाल कर कॉर्नफ्लोर डाल कर उसको फ्राई कर लीजिए, या तो आप ऐसे समोसा की तरह मसाला रेडी कर लीजिए। अगर यहाँ मैं मसाला बनाना सिखाऊंगी आपको तो बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा। तो देखिए आपको मैं अगले वीडियो में लाऊंगी मसाला बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने पाव को अलग कर लिया, तवे में मैंने डाल दिया ऑयल और इनको अच्छे से सेक लेंगे दोनों तरफ से घुमा घुमा कर। आपको जैसा पसंद हो, थोड़ा क्रिस्पी पसंद हो तो हार्ड कर लीजिएगा, वरना तो सॉफ्ट रहने दीजिए, क्योंकि दोनों तरफ सेकना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको नहीं सेकना तो आप इसके अलग पीस मत कर, थोड़ा सा कटिंग करके आप इसके अंदर मसाला डाल सकते हैं। देखिए मैंने दोनों को पका लिया चारों तरफ से और इनके ऊपर हम डालूंगी मसाला, मतलब पहले क्या डालेंगे, सॉस। देखिएगा बहुत ही आसान तरीका बनाने के लिए। तो अब हम पलटा लेंगे इनको, दोनों तरफ अच्छे से पक चुके हैं। और यहाँ देखिए हमको ज़्यादा ऑयल भी नहीं लग रहा है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे, क्या बोलते हैं उसको, सॉस। तो यहाँ मैंने डाल दिया tomato sauce, क्योंकि सब फर्स्ट मेरा बच्चा ही खाएगा, वो बैठा हुआ इंतज़ार में। तो देखिए पहले मैंने उसके लिए बना रही हूँ। तो यहाँ मैंने डाल दिया है सॉस और थोड़ा सा chili sauce, थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए। तो बच्चों को थोड़ा तीखा खिलाना बहुत ही ज़रूरी है। तो अब इसके हम डाल देंगे जो हमने मसाला बनाया था समोसे जैसे का, उसको हम डाल देंगे टिक्की बना करके। अगर आपको थोड़ा और ही मतलब बाज़ार जैसे टिक्की पसंद हो तो आप उसमें आलू उबाल करके कॉर्नफ्लोर डाल करके नमक डाल के आप टिक्की बना के फ्राई कर सकते हैं। तो दो तरीके से आप इसको टिक्की बना सकते हैं, एकदम सिंपल तरीके से आप लोगों को बता रही हूँ, जिसका टेस्ट सच में बहुत अच्छा आएगा इसका। और मैंने यहाँ सब्जी रख दी अपने अकॉर्डिंग, जो भी आपको सब्जी पसंद हो, आपको पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और यहाँ मेयोनीज मैंने डाल दिया है। अगर आपके पास मेयोनीज नहीं है, अगर आपके पास चीज़ रखा हुआ तो आप चीज़ भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग सब्जी यूज़ कर जो आपको पसंद हो। अब हम आपको दिखा रहे हैं दूसरा बना करके। तो देखिए कितना आसान है बनाना, मैगी से भी बनाना आसान है ना, इसमें कोई झंझट, बस काटो फ्राई करो और डालो मसाला सॉस। तो आप लोगों को जैसे सॉस पसंद हो तीखा, आपके पास कोई भी मतलब सॉस रखा हो, आपके पास अगर यहाँ पे रखा हो मोमोज चटनी भी रखी उसके साथ सर्व करिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए हमने इन दोनों को ऐसे पका लिया। यहाँ पे हमने डाल दिया tomato sauce और इसके हम डाल देंगे इसमें ग्रीन चिली सॉस।
तो यहाँ मैंने डाल दिया ग्रीन चिली सॉस और इसके हम ऊपर रख देंगे टिक्की और इसके ऊपर फिर हम डाल देंगे ग्रीन चिली सॉस क्योंकि हम बड़ों को बना रहे हैं यहाँ पे। और हमने डाल दिया है यहाँ पे ऑनियन, tamatar, खीरा। फिर हम डाल दिए यहाँ पे थोड़ा सा tomato sauce. तो आपको जैसा पसंद हो, जितना तीखा पसंद हो, मीठा पसंद हो, जैसे सब्ज़ी पसंद हो, उस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग और झटपट से बना डालिए बर्गर घर पर। तो देखिए कितना आसान है बनाना। आप लोग बोल रहे थे बर्गर बनाइए, बर्गर बनाइए, तो मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतना मुझे प्यार सपोर्ट मिलेगा। ऐसे ही अपना प्यार सपोर्ट बना रखिएगा। फिर मिलते अगले वीडियो तक के लिए बाय बाय।